Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। सो गाइस, मैं आप लोगों के सामने सेकंड march का करंट अफेयर लेकर के आ गया हूँ। जैसा कि आप सभी बोल रहे थे सर प्लीज़ इसको अगर आपने शुरू किया तो कंटिन्यू जरूर रखिएगा। तो जी हाँ दोस्तों, इसको सेकंड march तक हम दोबारा से फिर कंटिन्यू करने आ चुके हैं। तो आज का दोस्तों करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम दोस्तों करंट अफेयर के पार्ट से आज कवर करने वाले हैं। साथ में दोस्तों मैं आप लोगों को इसकी एक हर एक क्वेश्चन की जो भी इमेज अवेलेबल होगी उनकी इमेज दिखाने की कोशिश करूंगा, जिससे कि आप सभी को याद रहे कि आपने कौन सा क्वेश्चन किस इमेज से रिलेट करके पढ़ा था। ये काफ़ी अच्छा नया तरीका होगा जिससे कि आप कभी भूलेंगे नहीं। सो गाइस, शुरू करते हैं आज का लेटेस्ट करंट अफेयर। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा लें जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन हम कवर करने वाले हैं आज के दिन का। पहला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने आने वाला है, ध्यान से पढ़िए और फिर उसका आंसर आप लोग देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने आ चुका है, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने है, राइट आंसर आप सभी को इसका पता होना चाहिए। तो देख लेते हैं दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ जिससे कि आप सभी को प्रॉब्लम नहीं होगा। यस, मुझे उम्मीद है कि आप सभी देख सकते हैं। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। ये मनाया जाता है दोस्तों एक march को। तो एक march को दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस जो है मनाया जाता है। तो इसके बारे में मैं कवर कर लेता हूँ ये क्यों मनाया जाता है, आप लोग इसी से कवर कर सकते हैं। भेदभाव का मतलब है कि भेदभाव के अगेंस्ट मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो भेदभाव के समाधान या उसके मुद्दों को दोस्तों जो है सॉल्व करने को लेकर जो है शून्य भेदभाव दिवस मनाया जाता है। कब मनाया गया है? एक march को मनाया गया है। देख लेते हैं दोस्तों, तो ये आप लोगों के सामने दोस्तों इमेज आ चुकी है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे को लेकर। तो इसको इंग्लिश में कहते हैं जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। अच्छा, ये क्यों मनाया जाता है उसका मैंने आप सभी को बता दिया, लेकिन इसकी थीम क्या है, थीम आप लोगों को ज़्यादा याद रखनी है। इसकी थीम है एक्ट टू चेंज लॉ। तो एक्ट टू चेंज लॉ इसकी दोस्तों थीम है। थीम जो है ज़्यादा पूछी जाती है, लिखा भी हुआ है this whole world is a one big family, let's act like one. तो आप लोगों के सामने है। तो जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे की दोस्तों इमेज भी आप लोगों के सामने मैंने आज अवेलेबल कर दी है। जितने भी क्वेश्चन होंगे उन सभी को हम इमेज के थ्रू रिलेट करके याद करने की कोशिश करेंगे। सो एक march को दोस्तों मनाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने, किस नदी पर चार लेन पुल के निर्माण को मंजूरी दी गई है? जी हाँ दोस्तों, अभी अभी किस नदी के ऊपर जो है चार लेन पुल के निर्माण को लेकर जो है मंजूरी दी गई है, आप सभी को बताना है। गोदावरी, नर्मदा, ब्रह्मपुत्र, इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने है। तो राइट आंसर जो होगा इस ऑप्शन का ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों। ब्रह्मपुत्र के ऊपर दोस्तों चार लेन नदी का जो पुल है वो बनने वाला है इस नदी के ऊपर। अच्छा, किसके कौन से एन एच से कनेक्ट होगा, नेशनल हाईवे से कनेक्ट होने वाला है, वो आप लोगों को मैं याद करा देना चाहता हूँ। वन ट्वेंटी सेवन वे से दोस्तों ये कनेक्ट होने वाला है। साथ में इसकी लेंथ कितनी होगी दोस्तों वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, बिकॉज लेंथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट करेगी। तो लेंथ भी दोस्तों आप लोग याद कर सकते हैं, one ninety two point two eight two kilometre के अराउंड दोस्तों इसकी जो लेंथ होगी। साथ में दोस्तों किसके ऊपर बनेगा, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर।
बनने वाला है। तो आप सभी को पता चल गया होगा, चार लेन पुल के निर्माण को मंजूरी दी गई है। बढ़ते हैं दोस्तों इसके अगले क्वेश्चन पर। इसकी इमेज को लेकर अभी कोई था नहीं, इसलिए मैंने आपको दिखाया नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एन आई यू एम की आधारशिला कहाँ रखी गई है आपको बताना है। मुंबई, दिल्ली, गाजियाबाद या आगरा। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। राइट आंसर जो होगा दोस्तों गाजियाबाद, इसका बिल्कुल right answer option number C. तो दोस्तों गाजियाबाद में एन आई यू एम की जो आधारशिला रखी गई है, एन आई यू एम है क्या, मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ। National institute of Unani medicine, इसकी फुल फॉर्म याद कर लीजिए, national institute of Unani medicine. तो दोस्तों नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ गाजियाबाद में दोस्तों इसको रखा जा रहा है। अच्छा, इसका उद्घाटन किसने किया? आयुष मंत्री श्रीपद सो नायक ने दोस्तों इसका जो उद्घाटन किया था। आयुष मंत्री श्रीपद सो नायक ने दोस्तों इसका उद्घाटन किया है। कहाँ पे है दोस्तों? गाजियाबाद में। एन आई यू एम की फुल फॉर्म मैंने आप सभी को बता दी है, national institute of Unani medicine. I hope you understand. अगला क्वेश्चन दोस्तों हम कवर कर लेते हैं। अगला आप लोगों के सामने है, कर और बैंकिंग मामलों पर सूचना के आदान प्रदान के लिए भारत ने किस देश के साथ जो है समझौता किया, आप सभी को बताना है। कर और बैंकिंग के मामले में दोस्तों सूचना के आदान प्रदान के लिए भारत ने किस देश के साथ जो है समझौता किया है। तो मोस्टली दोस्तों ये वाला क्वेश्चन अगर आएगा तो आप लोगों के सामने अगर व्यू नहीं होगा तो आप लोग इसका आंसर नहीं लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, नहीं लगाएंगे। उसका रीज़न क्यों क्या होता है कि ब्रुनेई को हम दोस्तों ज़्यादातर जो है महत्वपूर्ण नहीं समझते, क्योंकि हम ज़्यादातर जो ऐसे समझौते करते हैं अमेरिका, जापान, इसराइल ऐसे देशों के साथ करते हैं। But the right answer option number C इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो अब दोस्तों ब्रुनेई के साथ किया तो ब्रुनेई ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसके क्वेश्चन के रिलेट करके जो क्वेश्चन आते हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कैपिटल, कैपिटल क्या है दोस्तों? बंदर सेरी बागवा दोस्तों इसकी कैपिटल है। करेंसी ब्रुनेई डॉलर है दोस्तों। इसको हम पहले मैप में देख लेते हैं, फिर उसके बाद इस पर आगे बात करते हैं। तो ये आप लोगों के सामने दोस्तों इसका मैप आ चुका है। बंदर सेरी बागवा इसकी कैपिटल है, यहाँ दोस्तों आप लोगों के सामने लिखा हुआ है। अगर बात की जाए इसकी करेंसी की तो ब्रुनेई डॉलर दोस्तों वहाँ चलती है, बस ब्रुनेई के साथ डॉलर लगा दीजिए वो हो जाएगा। और साथ में अगर इसके क्राउन की बात की जाए, अल मुदादी बिल्हा, अल मुदादी बिल्हा दोस्तों वहाँ के क्राउन है। ये मैप में आप लोगों के सामने आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये पूरा ब्रुनेई है, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोगों के सामने है। नीचे मलेशिया है दोस्तों। तो ये दोस्तों ब्रुनेई की पूरी की पूरी मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब कर दिया। कैपिटल एक बार फिर से रिमेंबर कर लीजिए, बंदर सेरी बागवा। करेंसी क्या है? ब्रुनेई डॉलर है। क्राउन वहाँ के कौन है? अल मुदादी बिला। थोड़ा डिफरेंट नेम है लेकिन याद हो जाएगा एक दो बार देखेंगे तो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आई पे नामक डिजिटल पेमेंट गेटवे किसने लॉन्च किया है? तो आपको बताना दोस्तों, आई पे नामक डिजिटल पेमेंट गेटवे किसने लॉन्च किया आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, I R C T C या फिर नीति आयोग। तो इस ऑप्शन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों I R C T C, इसका बिल्कुल right answer option number C.
इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों, ये है क्या है। तो आई पे नामक तो इतना काफ़ी है कि डिजिटल पेमेंट गेटवे एक्चुअली ये लॉन्च क्यों किया गया उसका रीज़न ये है, जैसे कि आप सभी पहले टिकट बुक कराते थे तो आपको दोस्तों किसी और पेमेंट या फिर थर्ड पार्टी पेमेंट का ऐप का आप लोगों को यूज़ करना पड़ता था। कोई भी ऐप, पेमेंट ऐप होता था, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, आप सभी जानते हैं, तो उनका आप लोगों को यूज़ करके पेमेंट करना पड़ता था। लेकिन अब दोस्तों I R C T C ने दोस्तों इसका एक अपने लिए पर्सनल ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है आई पे। वो किसके लिए दोस्तों? डिजिटल पेमेंट गेटवे के लिए लॉन्च किया गया है। I R C T C की फुल फॉर्म क्या है वो बता देता हूँ दोस्तों, मैं आप लोगों को याद कर लीजिए। तो I R T I R C T C की फुल फॉर्म दोस्तों Indian railway catering tourism corporation दोस्तों इसकी फुल फॉर्म होगी। इंडियन रेलवे आप सभी समझ सकते हैं, I R से जो है रिलेट कर लेंगे। तो दोस्तों किस लिए डायरेक्ट पेमेंट होगी, जिससे कि जैसे कि आप कभी डेबिट क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं या फिर किसी भी थर्ड पार्टी जो ऐप आप यूज़ करते थे वो आप उसको यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सीधे आई पे से पेमेंट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों के सामने, अथिकाडावु अविनाश भूजल पुनर्भरण योजना किस राज्य ने शुरू की है आप सभी को बताना है। तेलंगाना, तमिलनाडु, पंजाब या मध्य प्रदेश। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए और नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी अथिकाडावु थोड़ा सा डिफरेंट नेम है आप समझ सकते हैं, तो यहाँ का तो नहीं होगा, होगा तो साउथ का होगा, और अगर साउथ का है तो आप सभी को पता है अभी कल कल ही दोस्तों हमारे शेर जो है बहादुर पाकिस्तान से लौट करके वापस आए, आप सभी को पता है, उनका अभिनंदन शीश झुका के हमने किया था, नाम भी उनका अभिनंदन है। तो अभिनंदन कहाँ के आप सभी को पता होगा, ही बिलोंग टू चेन्नई, जैसे बताना नहीं चाहिए लेकिन अब तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं, हम इंडिया के अंदर हैं। तो दोस्तों वहाँ से वो रिलेट करते हैं चेन्नई। चेन्नई कहाँ की दोस्तों जो है कैपिटल है आप सभी को पता होगा, तमिलनाडु की दोस्तों वो कैपिटल है, कैपिटल चेन्नई है। तो दोस्तों वो चेन्नई से ही रिलेट करते हैं। तो अथिकवाडु अविनाश भूजल पुनर्भरण योजना की जो शुरुआत की है दोस्तों वो तमिलनाडु ने की है। अब आप लोग दोस्तों इस क्वेश्चन को कभी नहीं भूलेंगे, कोई भी ऐसी चीज़ को याद कर लीजिए जिससे कि आप सभी उसको मतलब भूल नहीं सकते। अगर ऐसा याद रखेंगे कि जी अभिनंदन जी कहाँ से, चेन्नई से, चेन्नई कहाँ की कैपिटल है तमिलनाडु की, और तमिलनाडु में अथिकावडु अविनाश भूजल पुनर्भरण योजना जो है शुरू की गई है। तो देख लेते हैं दोस्तों इसके मैप के अंदर, साथ में बात करेंगे इसके। तो ये दोस्तों मैप के अंदर आप देख सकते हैं तमिलनाडु आप लोगों के सामने आ चुका है। अगर दोस्तों ये क्यों शुरू की गई है, ग्राउंड वाटर के लिए दोस्तों ये पुनर्भरण योजना जो शुरू की गई है। कैपिटल चेन्नई जैसा मैंने आपको बताया। सीएम की बात की, की जाए तो ई के पलानी स्वामी दोस्तों वहाँ के सीएम है। गवर्नर दोस्तों बनवारी लाल पुरोहित वहाँ के गवर्नर हैं। तो दोस्तों ये आप लोग जो है रिमेंबर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कवर कर ले तो अगला आप लोगों के सामने दीनदयाल विकलांग पुनर्वास योजना पर निर्माण सम्मेलन कहां आयोजित किया गया आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, राइट आंसर आपको टिक करना है। लेकिन एक बात मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं, मोस्ट ऑफ द टाइम अगर ऐसे कोई इवेंट आ जाते हैं, अगर बीच में न्यू दिल्ली होता है तो हंड्रेड में से आपके नब्बे परसेंट क्वेश्चन के जो आंसर होते हैं वो न्यू दिल्ली ही होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मैं ये नहीं कहूँगा कि किसी भी क्वेश्चन को देख के आप लगा दें न्यू दिल्ली, लेकिन जो है 90 परसेंट जो है न्यू दिल्ली में ही जो है कराए जाते हैं। तो दीनदयाल विकलांग पुनर्वास योजना पर निर्माण सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया दोस्तों? नई दिल्ली में किया गया। तो अगर इसको शॉर्ट में अगर हम देखें तो डी डी आर एस इसको हम कहते हैं, दीनदयाल रिहेबिलिटेशन। तो साथ में दोस्तों एस फॉर स्कीम हो जाएगा। ये क्यों शुरू की गई है दोस्तों? हैंडीकैप्ड जो विकलांग होते हैं उनकी मदद के लिए दोस्तों ये होती है, आप सभी यहाँ देख सकते हैं। तो दीनदयाल विकलांग पुनर्वास योजना का निर्माण कहाँ किया गया? न्यू दिल्ली में। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला आप लोगों के सामने है, अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य संगोष्ठी का उद्घाटन कहाँ किया गया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, पुणे, न्यू दिल्ली, चेन्नई, इलाहाबाद। तो इलाहाबाद तो होने के चांसेस नहीं है। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले ही आप सभी को बता दिया था कि अगर न्यू दिल्ली ऑप्शंस के अंदर होता है तो चांसेस जो है बढ़ जाते हैं राइट आंसर होने के। तो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। तो राइट आंसर होगा दोस्तों न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बात करते हैं दोस्तों इसका उद्घाटन किया किसने था। चलो ये तो इसका हमें पता चल गया, लेकिन क्वेश्चन कहाँ से आता है वो अब आपको बता देता हूँ। तो अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य संगोष्ठी का उद्घाटन किसने की, कहाँ पे हुआ दोस्तों? न्यू दिल्ली में हुआ। लेकिन किसने किया ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो कवर कर लेते दोस्तों किसने किया है। तो ये हैं दोस्तों स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री अनुप्रिया पटेल जी। अनुप्रिया पटेल जी ने दोस्तों न्यू दिल्ली में इसका उद्घाटन किया था, आप सभी देख सकते हैं अनुप्रिया पटेल दोस्तों आप लोगों के सामने है, जिन्होंने दोस्तों इसका उद्घाटन किया था। क्योंकि दोस्तों हमें ये तो पता चल जाएगा कि दिल्ली में हुआ था, लेकिन किसने किया, कई बार ये, ये वाला क्वेश्चन ज़्यादातर देखने को मिलता है और मोस्ट ऑफ द टाइम हमें इसका आंसर नहीं पता होता। तो इमेजेस के थ्रू आप सभी को याद रहेगा। अगर आपको इमेजेस वाला कंसेप्ट अच्छा लगा है तो कमेंट करके एक बार जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा। सो गाइज अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं जल्दी से जल्दी। दीपक सिंह ने बॉक्सिंग में मकरन कप में कौन सा पदक जीता आपको बताना है। रजत, स्वर्ण, कांस्य या इनमें से कोई नहीं। तीन ही पदक होते हैं, चौथा कोई नाम नहीं था इसलिए मैंने इनमें से कोई नहीं दिखाया। तो दीपक सिंह ने दोस्तों बॉक्सिंग में मकरन कप में कौन सा पदक जीता आप सभी को बताना है। तो मकरन कप के अंदर दोस्तों दीपक सिंह ने जो पदक जीता है वो दोस्तों जीता है गोल्ड गोल्ड मेडल। और ये अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए तो किस मतलब कितने किलोग्राम वर्ग से खेल रहे थे, तो ये थे दोस्तों 49 किलोग्राम से, 49 किलोग्राम वर्ग से दोस्तों इन्होंने जो है वहाँ पार्टिसिपेट किया था। देख लेते हैं दोस्तों दीपक सिंह को, आप सभी रिमेंबर रखेंगे उनको, मैं दिखा देना चाहता हूँ। तो ये है दोस्तों दीपक सिंह जिनकी हम बात करें, इन्होंने दोस्तों मकरान कप के अंदर गोल्ड मेडल जीता है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, मेडिकल उत्पाद विनिमय क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत ने किसके साथ समझौता किया आपको बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, अमेरिका, अर्जेंटीना, मलेशिया, सिंगापुर। चार ऑप्शनों में से इसका राइट आंसर क्या होगा वो देख लेते हैं। एक्चुअली दोस्तों मेडिकल उत्पाद विनिमय क्षेत्र के सहयोग के लिए जो भारत ने जो समझौता किया वो किया अर्जेंटीना के साथ में। तो ये तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ही है कि किसके साथ किया है, लेकिन अब अर्जेंटीना की दोस्तों हम जान लेते हैं कि इसकी जो कैपिटल और करेंसी और प्रेसिडेंट के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं।
तो ये दोस्तों देख सकते हैं आप मैप के थ्रू अर्जेंटीना। अर्जेंटीना में दोस्तों इसकी अगर बात की जाए कैपिटल की तो ये दोस्तों ब्यूनस एरियस इसकी कैपिटल है। अगर साथ में इसकी करेंसी की बात की जाए दोस्तों अर्जेंटीना पैसो वहाँ चलता है तो अर्जेंटीना पैसो वहाँ की करेंसी है। अगर प्रेसिडेंट की बात की जाए दोस्तों मॉरिशो मैकरी मैकरी वहाँ के जो है प्रेसिडेंट हैं। तो आई होप मैंने तीनों क्वेश्चन आपको इसी के रिलेट करके बता दिए हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी बने, आपको बताना है रोहित शर्मा, क्रिस गेल, महेंद्र सिंह धोनी या विराट कोहली। तो दोस्तों पाँच पाँच सौ क्रिकेट छक्के लगाने वाले कौन से खिलाड़ी बने आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। ये अभी अभी इन्होंने ये मुकाम हासिल किया, ये किया दोस्तों क्रिस गेल ने। क्रिस गेल दोस्तों इंग्लैंड के बल्लेबाज है, अगर आप इनको नहीं जानते तो मैं इमेज के थ्रू आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये हैं दोस्तों क्रिस गेल, जिन्होंने अभी अभी इंग्लैंड के खिलाफ एक मैच में दोस्तों 500 छक्के मारकर ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है और ये दुनिया के पहले बल्लेबाज हैं जिन्होंने 500 छक्के मारे हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सूक्ष्म वन उपज हेतु एमएसपी किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों एमएसपी किसने लॉन्च किया आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। लेकिन दोस्तों पहले एमएसपी के बारे में थोड़ा सा अगर मैं आपको बता दूं, सिंपली मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता है दोस्तों वो किसने लॉन्च किया आप सभी को पता होना चाहिए। अब निर्मला सीतारमन, जुएल ओराम, अरुण जेटली या फिर नीचे नरेंद्र मोदी जी हैं। तो नरेंद्र मोदी जी को हम दिखा देना चाहते हैं आपको, नीचे हैं। तो राइट आंसर आप सभी को बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा option number B, Jual Oram ji ने दोस्तों इसको लॉन्च किया है। अब उन्होंने क्यों किया है, वो कौन है, इनके बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन ले, मतलब डिटेल ले लेते हैं, देखते हैं। तो ये दोस्तों आप लोगों के सामने जुएल ओराम जी आ गए हैं। तो कौन है दोस्तों? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। जी हाँ दोस्तों, सूक्ष्म जनजाति उपज के लिए दोस्तों इन्होंने जो उद्घाटन किया था, तो जनजाति मंत्री जुएल ओराम जी हैं दोस्तों। ये आप लोगों के सामने नीचे लिखा भी है, जिससे कि मैं आप सभी को बता दूं जुएल ओराम जी हाँ दोस्तों आप लोगों के सामने आ चुके हैं। सो गाइज ये थे आज के करंट अफेयर के पार्ट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो 2 मार्च के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों मैंने आप सभी को प्रोवाइड कर दिए। अगर थोड़ा समय लगा है तो उसका रीज़न ये है कि सभी क्वेश्चंस की डिटेल आप लोगों को समझाई गई है आराम से, और साथ में सभी की इमेजेस प्रोवाइड करने की कोशिश की गई है। So I hope you understand. कैसा लगा दोस्तों इमेजेस के साथ में जरूर बताएं। साथ में वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में दोस्तों बेल आइकन को दबा लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशंस मिलते रहें। सो गाइज आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल। Till then guys take care, tata bye bye and thank you, thank you watching this video. All the very best.